हेलो नमस्कार, Army Study के यूट्यूब चैनल में आप सभी नौजवानों का हार्दिक स्वागत अभिनंदन। आपके साथ आपका दोस्ती बेजू भाई। दोस्तों अगर आपका Indian Army का एग्जाम है तो आज की क्लास आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है। इसी क्लास के अंदर मेरे दोस्त हम आपको मैथ्स एंड रीजनिंग के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करवाएंगे जो कि आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। गत आर्मी के एग्जाम में मेरे दोस्त ये पूछे गए क्वेश्चन है, बिल्कुल आपके Army Exam के अकॉर्डिंग है। आपको इसी लेवल से मेरे दोस्त तैयारी करनी है ताकि आपकी सफलता में किसी भी प्रकार की दिक्कत नहीं आएगी। अगर आप मेरे दोस्त 15 में से 12 का सही जवाब देते हैं तो मान के चलिए मेरे दोस्त फौज के पेपर में भी आप 15 में से 12 प्लस का ही मेरे दोस्त राइट जवाब दोगे। अभी मेरे दोस्त हमारी 9 बजे भी क्लास होगी जिसके अंदर आपको बिल्कुल ओरिजिनल पेपर करवाया जाएगा। उसमें मेरे दोस्त हम जीके जीएस करवाएंगे, इसके अंदर हम मैथ रीजनिंग क्वेश्चन करवाएंगे। क्लियर है मेरे दोस्त? एक बार पुनः सभी नौजवानों को मेरा नमस्कार, जय हिंद। जिसने सेशन को लाइक नहीं किया है तो पहले आप लाइक कीजिए। जितने भी आपके दोस्त हैं को आप एक बार ये वीडियो मेरे दोस्त शेयर कीजिए, क्योंकि क्लास का अगर रिस्पॉन्स अच्छा रहा तभी मेरे दोस्त क्लास मैथ की आपको रेगुलर प्रोवाइड हो पाएगी, अन्यथा नहीं हो पाएगी। आप सभी की डिमांड थी कि सर आप मैथ की मॉक टेस्ट सीरीज है ये हमारे लिए लेकर आई, क्योंकि आपका एग्जाम आप सभी को पता है कि नजदीक आ गया है। तो दोस्तों हम ज्यादा बातें ना करते हुए फाइनली आज के सेशन के तरफ बढ़ते हैं। एक बार पुनः सभी नौजवानों को मेरा नमस्कार, जय हिंद। तो दोस्तों फाइनली हम बात करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन की। फर्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ चुका है। क्वेश्चन बहुत ही शानदार है। क्वेश्चन कहता है एक घनाभ की लंबाई, चौड़ाई व ऊंचाई क्रमशः है 9 सेंटीमीटर, 7 सेंटीमीटर तथा 5 सेंटीमीटर, तो बताइए इसका आयतन क्या होगा। बहुत ही शानदार क्वेश्चन है मेरे दोस्ती। अगर आपको पता है कि घनाभ का आयतन का फार्मूला क्या होता है तो मेरे दोस्त मात्र 10 सेकंड के अंदर आप इस क्वेश्चन को सोल्व कर दोगे। लेकिन क्षेत्रमिति के जितने भी फार्मूले हैं अगर आपको नहीं पता है तो मेरे दोस्ती इस क्वेश्चन को आप नहीं कर पाओगे। तो आप सभी को पता है कि घनाभ का आयतन क्या होता है। आप कहोगे सर लंबाई इंटू चौड़ाई इंटू ऊंचाई होता है घनाभ का आयतन। सभी दोस्त नोट कर लीजिए जिनको नहीं पता है, घनाभ का मेरे दोस्त आयतन होता है लंबाई इंटू चौड़ाई इंटू मेरे दोस्ती ऊंचाई। क्लियर है? यह है मेरे दोस्ती घनाभ का आयतन। अब आपको क्या करना है, इस फार्मूले के अंदर बस संख्या उठा के लिख दीजिए, आपका उत्तर मात्र 10 सेकंड में आ जाएगा। लंबाई आपको मेरे दोस्त 9 सेंटीमीटर दे रखा है, चौड़ाई है ये आपको सात सेंटीमीटर दे रखा है और ऊंचाई है ये मेरे दोस्त आपको पांच सेंटीमीटर दे रखा है। इनका आप मल्टीपल कर लीजिए मेरे दोस्त, नौ सात तिरसठ होता है, तिरसठ इंटू पांच कितना होता है, तीन सौ पंद्रह होता है। कर लेना मेरे दोस्त, तीन सौ पंद्रह होता है। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी जो दोस्त बता रहे तीन सौ पंद्रह घन सेंटीमीटर, वो बिल्कुल राइट बता रहे। शाबाश मेरे दोस्ती, तैयारी आपकी बहुत ही अच्छी है। बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है यदि किसी संख्या का चालीस प्रतिशत छत्तीस है तो उस संख्या का पंद्रह प्रतिशत कितना होगा। बहुत ही शानदार क्वेश्चन है। संख्या चेंज होगी या मेरे दोस्त संख्या भी चेंज नहीं होगी, ये भी आप ध्यान रखना। इस प्रकार का क्वेश्चन आपके एग्जाम में डेफिनेटली परसेंटेज से मेरे दोस्त अगर क्वेश्चन बनेगा तो या तो मेरे दोस्त फिर इस प्रकार का क्वेश्चन आएगा कि अस्सी का अस्सी प्रतिशत कितना होता है, क्योंकि आपके एग्जाम में ज्यादा लेवल के क्वेश्चन नहीं आते हैं, फालतू में आप घबरा जाते हो। अगर मेरे दोस्त उस प्रकार का क्वेश्चन नहीं आता है तो फिर इस प्रकार का क्वेश्चन डेफिनेटली पूछा जाएगा। किसी संख्या का चालीस प्रतिशत, संख्या मेरे दोस्त आप अक्ष मानिए, ठीक है, अक्ष का चालीस प्रतिशत, प्रतिशत हटाओगे नीचे क्या लगेगा, आप कहोगे सर प्रतिशत हटाएंगे तो नीचे सौ लगेगा। यह कहता है किसी संख्या का चालीस प्रतिशत है, ये मेरे दोस्त छत्तीस है, तो उसी संख्या का पंद्रह प्रतिशत कितना होगा। मतलब मेरे दोस्त आपको इस संख्या को सोल्व करना है, इसको सोल्व करने के बाद मेरे दोस्त आपके पास जो वैल्यू आएगी उस संख्या का आपको पंद्रह प्रतिशत ही बताना है, ठीक है। तो ये सौ है, ये मेरे दोस्त ऊपर चला जाएगा और चालीस है ये इसके बट्टे में आ जाएगा, ठीक है। तो छत्तीस इंटू सौ बट्टा मेरे दोस्त चालीस, ठीक है। मेरे दोस्त जीरो से जीरो कटेगा, चार से छत्तीस से ये नौ बार कटेगा, ठीक है। तो नौ और दस का मल्टीपल हो गया नब्बे। तो इस वैल्यू को सोल्व करने पर आपके पास आया मेरे दोस्त नब्बे। अब आपको क्या करना है, उस संख्या का अर्थात नब्बे का आपको मेरे दोस्त पंद्रह प्रतिशत निकालना है। प्रतिशत हटाओगे नीचे सौ लगेगा, जीरो से कटेगा जीरो मेरे दोस्त, पांच से कटेगा तीन बार, पांच से कटेगा दो बार, नौ त्री सत्ताईस, सत्ताईस बट्टा दो भाग लगाइए तेरह पॉइंट पांच। ऑप्शन ए जो नौजवान बता रहे हैं वो बिल्कुल राइट बता रहे हैं, बहुत बढ़िया, शाबाश मेरे दोस्त। बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ ही। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है किसी वस्तु को जब ग्यारह सौ उनसत्तर रुपए में बेचा जाता है तब क्रय मूल्य पर चालीस प्रतिशत का लाभ होता है, तो वस्तु का आपको क्रय मूल्य बताना है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है मेरे दोस्ती, इसकी हम एक ट्रिक यहां पर लिख कर रहे हैं, उसको मेरे दोस्त अपने माइंड में फिट कर लेना, याद कर लेना, नहीं होती है तो रट लेना, क्योंकि मेरे दोस्ती क्रय मूल्य या विक्रय मूल्य ये वाला क्वेश्चन आपके एग्जाम में डेफिनेटली आता है कि क्रय मूल्य क्या होगा या फिर आता है विक्रय मूल्य क्या होगा। क्लियर है? तो ये आपको ध्यान रखना है। तो मेरे दोस्त यहां पर आपको कॉस्ट प्राइस पूछा है, तो इसका हम आपको सूत्र बताते हैं, बस सूत्र के अंदर आपको मान रखना है, मात्र चुटकियों के अंदर मेरे दोस्त आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। क्रय मूल्य आपको निकालने के लिए कहे तो आपको मेरे दोस्त ये ट्रिक लगाना है, विक्रय मूल्य इंटू सौ विक्रय मूल्य इंटू सौ बट्टा मेरे दोस्ती सौ प्लस माइनस, यहाँ पर मेरे दोस्त आपको लाभ या हानि, क्लियर है, लाभ होता है तो सौ प्लस करना है, हानि होती है तो सौ माइनस करना है, ये मेरे दोस्त आपको ध्यान रखना है, ठीक है। इस सूत्र को आप नोट कीजिए, उसके बाद में यहाँ पर जगह कम है, हम इसको हटा के क्वेश्चन आपको समझाते हैं, क्लियर है। स्क्रीनशॉट ले लीजिए। देखिए मेरे दोस्त विक्रय मूल्य यह कहता है कि ग्यारह सौ गुण सत्तर रुपए में बेचा जाता है, बेचा जाता है अर्थात उसका विक्रय किया है, सेलिंग प्राइस है ये मेरे दोस्त इसका है ग्यारह सौ गुण सत्तर रुपए, ग्यारह सौ गुण सत्तर इंटू सौ बटा सौ प्लस माइनस कहता है कि चालीस प्रतिशत का लाभ होता है, तो सौ प्लस चालीस कितना होगा, एक सौ चालीस होगा। अब मेरे दोस्त इसको आप कट कर लीजिए, जीरो से जीरो कटेगा, दो से कटेगा मेरे दोस्त पांच बार, दो से कटेगा सात बार। मेरे दोस्त सात का ग्यारह सौ गुण सत्तर के अंदर भाग लगाइए मेरे दोस्त, सात एक का सात, पीछे बच गए चार, छियालीस, सात छह हो गए बयालीस, बयालीस चार होते हैं छियालीस, उतारा नौ गुण पचास, सातों साता होता है उनपचास, एक सौ सड़सठ इंटू पांच कीजिए मेरे दोस्त, सात पंजो पैंतीस होता है, हासिल के लागी तीन, छह पंज होता है तीस, तीस और तीन तैंतीस, हासिल की तीन और पांच तीन होता है आठ, तो आठ सौ पैंतीस इसका राइट आंसर जो दोस्त ऑप्शन सी बता रहे हैं वो बिल्कुल करेक्ट बता रहे हैं, बहुत बढ़िया, शाबाश मेरे दोस्त। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ ही। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है वर्ग का परिमाप बताइए, वर्ग का परिमाप बताना है, अभी नोट कर लेना मेरे दोस्ती, क्षेत्रमिति और थीटा वाली सारणी है ना, जैसे टेन पैंतालीस टेन साठ, क्लियर है। तो यहां से आपके एग्जाम में अभी नोट कर लेना, या तो फार्मूला का आएगा या मेरे दोस्त थीटा वाले सारणी का जो मान दे रखा है, एक क्वेश्चन दो नंबर का एक सौ एक प्रतिशत क्वेश्चन आएगा, यह हम आपको दावे के साथ कह सकते हैं। याद कर लेना मेरे दोस्त, उनको रट लेना, आपके दो नंबर पक्के हो जाएंगे। वर्ग का परिमाप भुजा इंटू भुजा, चार इंटू भुजा, दो कोष्टक लंबाई इंटू चौड़ाई या लंबाई इंटू चौड़ाई, ये बताइए। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसका राइट आंसर वर्ग का परिमाप जो दोस्त ऑप्शन बी बता रहे चार इंटू भुजा, वो बिल्कुल सही बता रहे हैं। शाबाश मेरे दोस्ती, वाकई में आपकी तैयारी शानदार है, सराहनीय है। आपके एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है वर्ग का क्षेत्रफल कितना होता है, क्लियर है मेरे दोस्ती। तो वर्ग का जो क्षेत्रफल होता है वो होता है भुजा इंटू भुजा, अर्थात भुजा स्क्वायर, ठीक है। आपके एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है मेरे दोस्ती आयत का परिमाप, आयत का परिमाप आपको मेरे दोस्त पूछा जा सकता है। तो आयत का मेरे दोस्त जो परिमाप होता है ये होता है दो कोष्टक लंबाई प्लस चौड़ाई, ये आपको ध्यान रखना है। और आयत का मेरे दोस्त जो क्षेत्रफल होता है, जो क्षेत्रफल होता है ये होता है लंबाई इंटू चौड़ाई। ये सभी नौजवानों को ईमानदारी से ध्यान रखना है क्योंकि यहां से डेफिनेटली क्वेश्चन आता है और आपके एग्जाम में क्वेश्चन आएगा कि गोले का आयतन क्या होता है, अभी नोट कर लेना मेरे दोस्त। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की।
नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है, यदि एक पेन का मूल्य पांच रुपए हो तो सात पेन का मूल्य क्या होगा? बहुत ही शानदार क्वेश्चन है, पेन उठाने की भी मेरे दोस्त जरूरत नहीं पड़ेगी। आपके एग्जाम में ऐसे ऐसे क्वेश्चन आते हैं जहां पर आपको पेन उठाने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी, बस थोड़ा सा अपना माइंड लगाना है। एक पेन का मूल्य कहता है पांच रुपए है, एक पेन का मूल्य है पांच रुपए, तो सात पेन का मूल्य कितना होगा मेरे दोस्त? सिंपल है, पांच इंटू सात कितना होगा? पैंतीस होगा। बस पेन उठाने की कहां जरूरत पड़ी बताइए मेरे दोस्त, पेन उठाने की कहां जरूरत पड़ी? तो इसका राइट आंसर होगा पैंतीस। ऑप्शन बी जो नौजवान बता रहे पैंतीस, वो बिल्कुल राइट बता रहे हैं, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है सुनिए, यदि नौ आदमी एक कार्य को सोलह दिनों में पूरा कर सकते हैं तो कितने आदमी उसको चौबीस दिनों में पूरा कर सकेंगे? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। समय कार्य मजदूरी से आपके एग्जाम में अगर क्वेश्चन बनेगा तो इसी टाइप का बनेगा, अन्यथा क्वेश्चन नहीं बनेगा, ये हम आपको दावे के साथ कह सकते हैं। तो देखिए मेरे दोस्त, नौ आदमी है, ये एक कार्य को कितने दिन में करते हैं? सोलह दिन में। तो बताइए कितने आदमी, कितने आदमी उसी काम को अर्थात एक काम को चौबीस दिन में करते हैं। इनको मेरे दोस्त आपको ऐसे मल्टीपल कराना है, उत्तर आपका आ जाएगा। ठीक है, नौ इंटू सोलह बट्टे चौबीस, क्लियर है। चार से काट लीजिए, चार चौक सोलह, चार से कटेगा छह बार, तीन से कटेगा तीन तिया नौ, तीन दुआ छह, दो से चार कटेगा दो बार, तीन दूनी छह। तो ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा डी, जो नौजवान बता रहे हैं वो बिल्कुल राइट बता रहे हैं, बहुत बढ़िया मेरे दोस्त। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है यदि चार सौ रुपये पांच वर्षों में चार सौ अस्सी हो जाते हैं तो ब्याज की दर क्या होगी? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, और हम तो आपको कहते हैं कि बबुआ संख्या भी चेंज नहीं होगी, नोट कर लेना। चार सौ रुपए है, ये पांच वर्षों में चार सौ अस्सी हो जाते हैं, ब्याज की दर बताना है मेरे दोस्त, आपको दर बताना है, रेट बताना है, तो ट्रिक लिख लीजिए मेरे दोस्ती, ब्याज इंटू सौ, आपको दर निकालने के लिए कहे तो ये लगा देना मेरे दोस्ती, क्वेश्चन के बल्ले बल्ले हो जाएगी। ब्याज इंटू सौ बट्टा मेरे दोस्ती मूलधन इंटू समय, मूलधन इंटू समय, ये आपको लगाना है। तो देखिए चार सौ से चार सौ अस्सी हो जाता है तो ब्याज कितने का हुआ? अस्सी का हुआ। ब्याज इंटू सौ बट्टा मूलधन कितना है? आपको हो गया सर चार सौ है। समय आपको पांच वर्ष दे रखा है, बस इसको काट लीजिए मेरे दोस्ती, काटना तो आपको ही पड़ेगा। दो बिंदी से दो बिंदी कटेगा, चार से मेरे दोस्त ये बीस बार कटेगा और पांच का बीस के अंदर भाग जाता है चार बार, तो चार प्रतिशत है।
ये मेरे दोस्त इसकी दर होगी। ऑप्शन ए जो नौजवान बता रहे हैं वो बिल्कुल करेक्ट बता रहे हैं, बहुत बढ़िया, शाबाश मेरे दोस्ती। जिसने अभी तक सेशन को लाइक नहीं किया है तो महाकाल का नाम लेकर एक बार सेशन को लाइक कर दीजिए। जितने भी नौजवान हैं, जितना शानदार क्लास का रिस्पांस रहेगा, क्लासें आपको उतनी ही बेहतरीन देखने को मिलेगी मेरे दोस्ती। मैथ रीजनिंग की रेगुलर मिलेगी, अन्यथा मेरे दोस्त रेगुलर नहीं मिल पाएगी, एक दिन छोड़ के एक दिन छोड़ के आपको मिल पाएगी, जैसे आप चाहते हो वैसे आपको मिलेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है सुनिए मेरे दोस्ती। क्वेश्चन कहता है अठारह सौ रुपए की राशि पर चार प्रतिशत प्रति वर्ष की दर से दो वर्ष में कितनी चक्रवृद्धि ब्याज होगा, कितना चक्रवृद्धि ब्याज होगा ये बताना है। अठारह सौ रुपए की कोई राशि है, चार प्रतिशत है ये दर है मेरे दोस्ती, दो वर्ष में कितना चक्रवृद्धि ब्याज होगा ये आपको बताना है। हमने आपको ट्रिक बताई थी मेरे दोस्ती कि दो वर्ष के लिए अगर आपको चक्रवृद्धि ब्याज पूछे तो आपको ट्रिक लगाना है, दो और एक लिखना है। कितना लिखना है? दो और एक लिखना है। उसके बाद में मेरे दोस्त यहां पर आपको जितनी राशि दे रखी है और जो आपको रेट दे रखी है उसका आपको क्या करना है, प्रतिशत निकालना है। क्लियर है? तो देखिए मेरे दोस्ती अठारह सौ का आपको क्या करना है, अठारह सौ का चार प्रतिशत निकालना है। अठारह सौ का चार प्रतिशत आप कहोगे सर सेवेंटी टू बहत्तर होता है। फिर आपको वापस मेरे दोस्त बहत्तर का चार प्रतिशत निकालना है। बहत्तर का चार प्रतिशत आपको मेरे दोस्ती निकालना है। तो बहत्तर का चार प्रतिशत कितना होता है मेरे दोस्ती, चार दूनी आठ होता है, सात चौक अट्ठाईस होता है, नीचे सौ है तो दो पॉइंट अट्ठासी कितना होता है, दो पॉइंट आठ आठ होता है मेरे दोस्ती बहत्तर का चार प्रतिशत। अब आपको इनको मल्टीपल करना है, ऐसे इनको मल्टीपल करना है मेरे दोस्ती। तो बहत्तर दुआ कितना होता है, बहत्तर दुआ आपको हो गया सर एक सौ चौवालीस होता है, बहत्तर दुआ होता है एक सौ चौवालीस। क्लियर है मेरे दोस्ती? एक सौ चौवालीस प्लस दो पॉइंट आठ आठ कितना होगा, एक सौ छियालीस पॉइंट आठ आठ इसका राइट आंसर होगा। बस यही मेरे दोस्ती ब्याज होगा। ऑप्शन ए जो नौजवान बता रहे हैं वो बिल्कुल करेक्ट बता रहे हैं, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन ससुरा कहता है एक दर्जन आम का मूल्य बयालीस रुपए है तो पांच आम का मूल्य कितना होगा। ये दर्जन वाला मेरे दोस्त फौज का फेवरेट क्वेश्चन है, क्योंकि उनको पता है कि जो तैयारी करते हैं ना उनमें से 60% या 40% नौजवानों को पता नहीं है कि एक दर्जन में कितने होते हैं, नहीं पता है, और हमें भी पता है कि नहीं पता आपको। क्लियर है? तो एक दर्जन में आम होते हैं बारह, इनका मूल्य है 42, तो आपको बताना है पांच आम का मूल्य कितना होगा। तो एक आम का कितना होगा, 42 बट्टे बारह इंटू मेरे दोस्त पांच से आप इसको मल्टीपल करवा दीजिए। तो काट लीजिए मेरे दोस्ती, तीन से कटेगा चार बार और तीन से कटेगा मेरे दोस्ती चौदह बार, ठीक है। चौदह पांच होता है सत्तर, सत्तर बट्टा चार, भाग लगाइए मेरे दोस्ती सत्रह पॉइंट पांच इसका राइट आंसर ऑप्शन बी। जो नौजवान बता रहे हैं वो बिल्कुल राइट बता रहे हैं, बहुत बढ़िया। साइड में नोट कर लेना, सिलेक्शन कोई नहीं रोक सकता आपका, ये हम आपको दावे के साथ कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है मेरे दोस्त, एक बिंदु के चारों ओर बने कोणा का योग कितना होता है? एक बिंदु के चारों ओर बने कोणों का योग कितना होता है? क्वेश्चन बहुत ही शानदार है और इसका राइट आंसर है ये ऑप्शन ए, जिन्होंने बताया है 360 डिग्री, उन्होंने पेपर की धज्जियां उड़ा दी है। बहुत बढ़िया, शाबाश मेरे दोस्त। बात करते हैं नेक्स्ट की। नेक्स्ट मेरे दोस्त, अब हम मेंटेबिलिटी रीजनिंग के इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों के बारे में डिस्कस करेंगे। बिल्कुल ऐसे ही क्वेश्चन आपको पेपर में देखने को मिलेगा। क्वेश्चन कहता है दवा अनुपात डॉक्टर समानुपात न्याय अनुपात क्या आएगा? जिस प्रकार मेरे दोस्ती दवा का संबंध है डॉक्टर से, दवा लेनी है तो डॉक्टर से आपको लिखवाना होगा, उसी प्रकार आपको न्याय लेना है तो मेरे दोस्त किसके पास जाना होगा, कौन आपको सलाह देगा? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, जो दोस्त बता रहे हैं न्यायाधीश, वो बिल्कुल सही बता रहे हैं, बहुत बढ़िया भाई। ध्यान रखना, दवा है ये डॉक्टर के परामर्श से ली जाती है, आप सभी को पता है। तो न्याय है ये मेरे दोस्त न्यायाधीश के आदेश से होता है, आपके और हमारे आदेश से नहीं मेरे दोस्ती, ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है सुनिए, यदि बर्फ को पानी, पानी को आग, आग को आकाश, आकाश को जमीन और जमीन को बर्फ कहा जाए तो पक्षी कहां उड़ेंगे? 26 अक्टूबर 2019 में नाम चेंज थे, लेकिन क्वेश्चन मेरे दोस्त इसी प्रकार का पूछा गया था। तो आपको बताना है कि पक्षी कहां उड़ेंगे। आप कहोगे सर पक्षी है ये आकाश में उड़ेंगे, लेकिन मेरे दोस्त क्वेश्चन में क्या कहा है कि आकाश को जमीन कहा जाए तो मेरे दोस्त पक्षी है ये जमीन पर उड़ेंगे। ऑप्शन ए इसका राइट होगा। जिस नौजवान को नहीं पता है नोट कर लेना, समझ लेना मेरे दोस्ती, क्वेश्चन डेफिनेटली आपके एग्जाम में पूछा जाएगा। बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है सुनिए मेरे दोस्ती, किसी निश्चित कोड में बुक बी डबल ओ के को एम क्यू क्यू डी लिखा जाता है, क्लियर है? तो उसी कोड में मेरे दोस्ती डब्ल्यू ए एल के वाल्क को किस प्रकार लिखा जाएगा ये आपको बताना है। तो मेरे दोस्त आप यहां पर ही देख लीजिए, आपको संख्या भी लिखने की जरूरत नहीं है मेरे दोस्ती। बी से मेरे दोस्त देखिए, बी से ये डी की तरफ गया है तो बी सी डी प्लस क्या हुआ, दो हुआ। आगे देखिए ओ से मेरे दोस्त ये क्यू की तरफ गया है, ओ पी क्यू प्लस दो हुआ। उसी प्रकार वापस ओ से मेरे दोस्त क्यू की तरफ गया प्लस दो, के एल एम, ठीक है, के एल एम तो प्लस दो हुआ। तो आप देख सकते हो कि प्लस दो प्लस दो प्लस दो की वृद्धि है। तो उसी प्रकार देखिए मेरे दोस्त डब्ल्यू से आपको प्लस दो करना है। डब्ल्यू से प्लस दो करोगे तो क्या आएगा मेरे दोस्ती? डब्ल्यू से प्लस आपको दो करना है तो क्या आएगा? वाई आएगा। ठीक है, आगे देखिए, ए से आप दो प्लस करोगे तो क्या आएगा? सी आएगा। आप इधर से भी स्टार्ट कर सकते हो और उस तरफ से भी कर सकते हो, आंसर आना है चाहे किसी भी तरह आए। ठीक है, एल एम एन एन आएगा मेरे दोस्ती। के के बाद में देखिए दो करोगे तो के एल एम एम आएगा। ठीक है, तो M N C Y, M N C Y किस ऑप्शन में है? ऑप्शन बी इसका राइट होगा, एम एन सी वाई। जो नौजवान बता रहे हैं वो बिल्कुल करेक्ट बता रहे हैं, बहुत बढ़िया, शाबाश मेरे दोस्त। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है ए और बी भाई है, सी और डी बहन है। ए का बेटा डी का भाई है, बी का सी से क्या संबंध है, ये बताना है। देखिए मेरे दोस्त, ए और बी है, ये दोनों क्या है? ये दोनों मेरे दोस्ती भाई है। आगे कहता है सी और डी बहनें हैं, सी और डी है, ये मेरे दोस्ती बहनें हैं। क्लियर है। आगे कहता है ए का बेटा डी का भाई है। ए का मान लीजिए यहां पर कोई भी मेरे दोस्ती बेटा है, ठीक है, कोई भी बेटा है वो क्या है मेरे दोस्त? डी का भाई है। डी का भाई अर्थात सी और डी है, ये मेरे दोस्ती एक की क्या हो गई? एक की ही तो मेरे दोस्त ये संतान है, सी और डी। क्लियर है। आगे कहता है बी का सी से क्या संबंध है, बी का सी से क्या संबंध है? तो देखिए ये इसका मेरे दोस्त भाई है और ये इसकी संतानें हैं मेरे दोस्ती, पुत्र है। तो आप बताइए बी का क्या संबंध होगा? तो आप कहोगे सर चाचा लगेगा, अंकल लगेगा। तो ऑप्शन बी इसका राइट होगा मेरे दोस्त। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत ही शानदार क्वेश्चन है। क्वेश्चन कहता है रहीम सूर्यास्त के समय अपने ऑफिस से आया। सूर्यास्त के समय, ध्यान रखना सूर्योदय के समय नहीं, सूर्यास्त के समय। ऑफिस से निकलकर पहले सूर्यास्त की दिशा में 10 किलोमीटर चला, फिर बाएं मुड़ा, फिर 2 किलोमीटर चलकर फिर बाएं मुड़ा, फिर 1 किलोमीटर चलकर घर में घुस गया। रहीम को घर का, रहीम के घर का मुंह किस दिशा में है, ये आपको बताना है। ऑप्शन आपके सामने है और आज हमने आपको एच डब्ल्यू के लिए क्वेश्चन नहीं प्रोवाइड करवाया है, तो यही क्वेश्चन आपको हम एच डब्ल्यू होमवर्क के लिए प्रोवाइड कराएंगे। इस स्लाइड का स्क्रीनशॉट लीजिए, सभी नौजवानों को इसका राइट आंसर कमेंट बॉक्स में बताना है कि सर इसका राइट आंसर ये आएगा। अगर इसका राइट आंसर आपने सही बताया तो डायरेक्शन का क्वेश्चन आपके एग्जाम में जिंदगी में गलत नहीं होगा मेरे दोस्ती। फौज के अंदर लग जाने के बाद भी अंदर भी मेरे दोस्ती ऊपर की जो हाई पोस्ट होती है ना मेरे दोस्त, वहां पर के एग्जाम लगते हैं, ठीक है ना, तो वहां पर भी गलत नहीं होगा, ये हम आपको दावे के साथ कह सकते हैं। तो मैं उम्मीद करता हूं आज की क्लास सभी नौजवानों को अच्छी लगी होगी। तो सेशन को जिसने अभी तक लाइक नहीं किया है तो सबसे पहले आप सेशन को लाइक कीजिए, सभी दोस्त बताएंगे आप इन पंद्रह में से कितना क्वेश्चन राइट करते हैं। अगर बारह प्लस का सही जवाब है तो फौज के पेपर को लेकर किसी भी नौजवान को टेंशन नहीं लेना है, हताश नहीं होना है मेरे दोस्ती। यही क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे, ये हम आपको विश्वास के साथ ही नहीं मेरे दोस्ती, दावे के साथ कहते हैं। साइड में नोट कर लीजिए, ऐसे ही क्वेश्चन मेरे दोस्त एग्जाम में पूछे जाएंगे। अभी हमारी नौ बजे बहुत ही शानदार लाजवाब क्लास होगी, आपको ईमानदारी के साथ आना है और जितने भी आपके मित्र हैं उनको भी लेकर आना है ताकि आपकी तैयारी का पता चले, आपकी कंपटीशन का मेरे दोस्ती पता चले। तो मिलते हैं आपको अभी नौ बजे धमाकेदार क्लास के साथ, जोश और जुनून के साथ ही। तो जय हिंद, वंदे मातरम, इनकलाब जिंदाबाद।